Hello guys, welcome back to my channel way to success. Guys, जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि आज तारीख हो गया नौ अप्रैल और सिस्टम के नोटिफिकेशन के मुताबिक कल जो है दस अप्रैल होने जा रहा है और दस अप्रैल के बाद से सिस्टम जो है एमराल्ड रैंक लॉन्च करेगा, सिस्टम अपने चौथे चरण में एंटर करेगा और इसके तहत एमराल्ड रैंक लेके आएगा। आप सभी लोगों को पता है। और अभी एमराल्ड रैंक के रिगार्डिंग बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियो भी आ रहे हैं, बहुत सारे लीडर जो है अपने अपने राय दे रहे हैं। तो गाइज, मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को ओनली एमराल्ड रैंक के रिगार्डिंग, एमराल्ड रैंक के रिगार्डिंग एमराल्ड रैंक जो है कब तक आ सकता है और एमराल्ड रैंक को सबसे पहले हिट करने के लिए, सबसे फास्ट हिट करने के लिए अपने मोबाइल में क्या-क्या सेटिंग करना है, किन किन चीज़ों का फॉलो करना है, इन सभी विषयों पे आज मैं डिटेल्स में आप लोगों को बताने वाला हूँ। कई जगह से मैं डाटा इकट्ठा किया हूँ, सो आप सभी लोगों को बीच में शेयर करना चाहता हूँ ताकि आप लोग इस जो है जानकारी का फ़ायदा ले सकें। तो आइए गाइज, बिना देर के हुए शुरू करते हैं आज के वीडियो। सबसे पहले गाइज मैं आप लोगों को एक आईडी लॉगिन करके दिखाता हूँ, ठीक है। एक आईडी मैं लॉगिन कर रहा हूँ, यहाँ पे बने रहिए आप लोग। आईडी लॉगिन हो रही है और आईडी ये लॉगिन हो गई है। अब मैं बोनांजा ट्वेंटी ट्वेंटी को ओपन करूँगा आप लोगों के सामने। जी हाँ गाइज, अब बोनांजा ट्वेंटी ट्वेंटी को मैं ओपन किया हूँ तो सबसे पहले आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आप लोग, ये जो रैंक है अभी यहाँ पे एमराल्ड रैंक जो है अपडेट नहीं हुआ। सबसे पहले सिस्टम जो है दस तारीख के बाद कभी भी, चाहे दस मिनट के लिए जाए या दस मिनट, चाहे पाँच मिनट के लिए जाए, चाहे आधा घंटा एक घंटा, कभी भी जाए सिस्टम थोड़ा सा पाँच दस मिनट आधा घंटा के लिए अपडेट में जाएगा और यहाँ पे जो है एमराल्ड रैंक जो है पुश करेगा और एक जो है बॉक्स है वो खाली करेगा और यहाँ पे नीचे जो है, यहाँ पे नीचे एमराल्ड का अपग्रेड करने का ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अभी सिस्टम ने अपडेट नहीं किया है, ये सारी चीज़ें सिस्टम अपडेट करेगा। उसके बाद सिस्टम हमें एग्जैक्ट डेट देगा कि हाँ इस डेट को एमराल्ड रैंक लॉन्च होगा, इस डेट को एमराल्ड रैंक आएगा। उससे लगभग अड़तालीस घंटे पहले टाइमर भी लगाएगा सिस्टम। टाइमर पूरा होगा, उसी में थोड़ा बहुत आधा घंटा एक घंटा आगे पीछे करके उसी में थोड़ा सा हम लोगों को चकमा देके सिस्टम जो है एमराल्ड रैंक को पुश कर देगा, ताकि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए थोड़ा सा सिस्टम को चकमा देना पड़ता है। लेकिन यह ऐसा नहीं है कि सिस्टम अभी बिना नोटिफिकेशन के कुछ भी डायरेक्ट एमराल्ड रैंक ला दे, ऐसा नहीं है गाइस, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। तो आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहें, ठीक है। और हो सकता है तो आप लोग एक हज़ार डी पी जो है, डी पी को अपने वैलेट में मेंटेन करके रखे रहें, और उम्मीद है कि अभी के हिसाब से जो माहौल है, अभी तक जो है दस तारीख तक सिस्टम ने कुछ इसके बारे में ना नोटिफिकेशन दिया है, ना ही यहाँ पे एमराल्ड रैंक को अपडेट किया है, ठीक है। तो अभी मान के चलिए आप लोग कि कम से कम जो है, कम से कम बीस तारीख के लगभग, बीस तारीख के बाद ही एमराल्ड रैंक सिस्टम जो है लॉन्च करेगा। जी हाँ गाइज, बीस अप्रैल के बाद ही लगभग सिस्टम जो है एमराल्ड रैंक लॉन्च करेगा, क्योंकि दस तारीख के बाद सिस्टम नोटिफिकेशन देगा। और मतलब पिछला जो भी इसका हिस्ट्री रहा है, ऐसा अकस्मात सिस्टम कोई नया रैंक नहीं लाता है, वो डेट आपको देगा, उसके हिसाब से टाइम, बहुत टाइम देता है, भरपूर टाइम देता है सिस्टम। तो उनके लिए, उसके लिए आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहें। और सिस्टम हमें डेट भी देगा, एग्जैक्ट डेट देगा और टाइमर भी लगाएगा अड़तालीस घंटे पहले। तो बिल्कुल आप लोग निश्चिंत रहें। अब आइए मैं आप लोग को कुछ टेक्निकल चीज़ें बताता हूँ कि आप लोग को किन किन टेक्निकल चीज़ों को फॉलो करना है। छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है गाइज, अपने क्रोम ब्राउज़र में जाना है। ये आपका रहा क्रोम ब्राउज़र। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद से आपको यहाँ थ्री लाइन पे क्लिक करना है। थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद ये जो हिस्ट्री लिखा है, ये जो हिस्ट्री है, हिस्ट्री पे क्लिक करना है। हिस्ट्री पे क्लिक करने के बाद से क्लियर ब्राउजिंग डाटा, जी हाँ गाइज, ये जो क्लियर ब्राउजिंग डाटा लिखा है इस पे क्लिक करना है। इसके बाद से यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है, जो मैं पूरा ऑलरेडी सेलेक्ट हुआ पड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग ये सब सेलेक्ट कर लेना है। देख लीजिए इसमें यदि कोई आपका कुछ इम्पोर्टेंट डाटा वगैरह हो तो उसको आप लोग छोड़ भी सकते हैं, लेकिन यदि कोई इम्पोर्टेंट डाटा ना हो तो यहाँ से जो है ऑल सेलेक्ट करके और यहाँ पे क्लियर डाटा पे नीचे जो है क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से जो है आपका ब्राउज़र जो है क्लियर हो गया, आपका ब्राउज़र हिस्ट्री जो है क्लियर हो गया है। अब क्या करना है आपको, छोटी छोटी चीज़ें हैं, अपने मोबाइल के गैलरी में जाना है। गैलरी में जाना है, बहुत सारे लोगों के गैलरी में कई कई हज़ारों जो है फालतू के पिक्स, फ़ोटो, वीडियो वीडियो है, पूरा जो है जितने आलतू फालतू वीडियो हैं सब पूरा ऑल डिलीट मारना है। पूरा वीडियो को है, पूरा जो इमेज वगैरह है फालतू सब उसमें से मेन मेन जो है सेलेक्ट कर लीजिए जो ज़रूरी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। और बहुत सारे ऐप्स होते हैं आपकी मोबाइल में, बहुत सारे ऐप्स हैं फालतू ऐप्स, कम से कम उस दिन के लिए सिर्फ जो मेन ज़रूरी ज़रूरी ऐप्स है उसको छोड़ के बाकी सारा ऐप्स को हटा दीजिए, पूरा ऐप्स को आप क्लियर कर दीजिए। मोबाइल को बिल्कुल ही एकदम स्मूथली वर्क करने दीजिए, इसका जो प्रोसेसर एकदम स्मूथ वर्क करे, तो उसके लिए आपको ये सारी चीज़ें जो है क्लियर करना है। इसके बाद से आपको क्या करना है गाइज कि आपको अपना नेटवर्क स्पीड चेक करना है। नेटवर्क स्पीड चेक करना है कि कहाँ पे आपका नेटवर्क स्पीड जो है आपके अपने घर के आसपास छत पे हो, गांव में थोड़ा ज़्यादा दिक्कत होता है नेटवर्क वगैरह का, तो कहीं छत पे जाके देखिए, नीचे चेक कीजिए, थोड़ा सा बाहर कहीं गांव के बाहर एरिया में जाके चेक कीजिए, क्योंकि कहीं कहीं पे गांव से थोड़ा सा बाहर हटने पे अच्छा जो है रेंज आता है, या आप अपने छत के ऊपर वाले हिस्से पे जाते हैं वहाँ भी अच्छा नेटवर्क आता है। तो ऐसे आप लोगों को पता होता है और आप जो है इसको फिजिकली चेक भी कर सकते हैं। कैसे चेक करना है आपको, यहाँ पे क्या करना है, इंटरनेट स्पीड चेक टाइप करना है। यहाँ पे internet speed check, sorry internet speed check type करना है, ठीक है। और यहाँ पे जो है ये वाला स्पीड टेस्ट बाय ओकला, इसको ओपन कर लेना है आपको, ठीक है, इसको ओपन कर लेना है। अब देखिए ये ओपन हो रहा है, ओपन हो गया। अब यहाँ पे देखिए ये गो का ऑप्शन आ रहा है, दिख रहा है आप लोगों को गो। अब इस गो पे आपको क्लिक कर देना है, गो पे क्लिक करके थोड़ा वेट करना है। अब ये आपका इंटरनेट का स्पीड बताएगा कि हाँ आपका इंटरनेट का स्पीड अभी आप जहाँ पे हैं मौजूदा पोजीशन पे, वहाँ पे आपके इंटरनेट का स्पीड क्या है, ठीक है। तो अभी देखिए ये टेस्ट कर रहा है, अभी जो है इसका रिजल्ट हम लोग के सामने आ जाएगा। थोड़ा सा वेट करते हैं गाइस। हाँ, तो देखिए ये इंटरनेट स्पीड जो है हमारा टेस्ट कर दिया, ठीक है। यहाँ पे मैक्सिमम जो है सोलह सत्रह एम बी, सोलह सत्रह एम बी पर सेकेंड के हिसाब से मैक्सिमम हमारा स्पीड आ रहा है। आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं तेरह चौदह बारह, ठीक है, बारह तेरह एम बी पर सेकेंड के हिसाब से यहाँ पे हमारा स्पीड आ रहा है, ठीक है। तो ये यहाँ का जो है एवरेज स्पीड है, ठीक है, लगभग बारह तेरह एम बी पर सेकेंड। तो आप इसके द्वारा जो है चेक कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं आप जहाँ पे हैं वहाँ पे इंटरनेट की स्पीड क्या है और थोड़ा सा दाएं बाएं हट के ऊपर जाके, अपने छत के ऊपर जाके इधर उधर आप चेक कर सकते हैं कि कहाँ पे अच्छा जो है इंटरनेट आ रहा है, ठीक है। तो आप जो है वहाँ से इंटरनेट की स्पीड चेक कीजिए। एक काम आप लोग और कीजिए कि यदि आप लोग के मोबाइल में दो सिम है तो मैक्सिमम लोग जो है सिम वन में जो है नेट चलाते हैं, तो आप लोग सिम टू को उस दिन के लिए क्या करके निकाल के छोटा मोबाइल में लगा दीजिए। सिर्फ जिसमें डाटा चला रहे हैं उसी को सिम वन में डाल के रखिए और सिम टू को जो है आप निकाल के अलग मोबाइल में लगा दीजिए। क्यों? क्योंकि आपके टीम का या कहीं से बार बार फ़ोन आएगा, जैसे ही फ़ोन आएगा तो होगा क्या कि यदि आपके सिम वन में डाटा चल रहा है, सिम वन से आप ऑन कर रखे हैं, वेबसाइट ओपन कर रखे हैं, तो जैसे ही आपका कॉल आएगा तो सिम वन जो है डिस्कनेक्ट हो जाएगा, डाटा आपका ऑफ हो जाएगा और पूरा का पूरा आप जो है अपने वेबसाइट से हट जाएंगे। वेबसाइट आपका पूरा जो है बंद हो जाएगा। फिर आपको शुरू से वेबसाइट ओपन करना पड़ेगा और उस टाइम पे वेबसाइट जो है आपको पता है कि कितना मुश्किल से धीरे धीरे ओपन होता है। तो गाइज आप लोग जो है एक ही सिम का यूज करें उस मोबाइल में, एक सिम जो है दूसरे फ़ोन में, छोटे फ़ोन में डाल लें ताकि आपके दोस्त मित्र किसी का फ़ोन आए, कोई इमरजेंसी टीम का कॉल आए तो आप उसको अटेंड भी कर सकें, उसको दूसरे सिम में डाल लें। या यदि आपके आसपास कहीं पे स्ट्रांग वाईफाई है और आपको वो मिल सकता है तो आप क्या करना है, वाईफाई कनेक्ट कर लेना है अपने मोबाइल से, वाईफाई कनेक्ट कर लेना है, वाईफाई ऑन कर लेना है। आपका इसको मोबाइल को फ्लाइट मोड में, एरोप्लेन मोड में कर लेना है, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपके इस मोबाइल पे कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा, कोई फ़ोन कॉल्स नहीं आएगा, ये सब चीज़ें हैं। एक और सेटिंग मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, एक और मैं आप लोगों को सेटिंग बताने जा रहा हूँ क्या करना है। ये सेटिंग आपको कोई नहीं बताएगा। आपको अपने इसमें डायल पैड पे जाना है, डायल पैड पे जाना है, डायल पैड पे जाके आपको डायल करना है star hash star hash four six three six, इसके बाद से हैज स्टार हैज स्टार। तो आप लोगों के मोबाइल में कुछ ऐसा जो है खुल के आएगा। इसमें फ़ोन इंफॉर्मेशन जो सबसे फर्स्ट वाला है फ़ोन इंफॉर्मेशन, इस पे आप लोगों को क्लिक कर लेना है। फ़ोन इंफॉर्मेशन पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको ये जो दिख रहा है, यहाँ पे फ़ोन ज़ीरो दिख रहा है। यहाँ से आपको क्या करना है, सिम वन में आप डाटा यूज कर रहे हैं तो फ़ोन वन को यहाँ से वन सेलेक्ट कर लेना है। जी हाँ गाइज, वन सेलेक्ट कर लेना है। मैं सिम टू में डाटा यूज कर रहा हूँ तो इसलिए मैं यहाँ से वन हटा दिया। सिम वन सेलेक्ट करने के बाद से आपको क्या करना है, यहाँ नीचे आना है। यहाँ नीचे आके यहाँ पे सबसे नीचे देखिए ये रिफ्रेश लिखा है, ये देखिए यहाँ पे रिफ्रेश लिखा है। रिफ्रेश पे क्लिक करने के बाद से अपडेट, यहाँ पे नीचे अपडेट है, अपडेट पे क्लिक कीजिए और इसके बाद से अपने मोबाइल को जो है स्विच ऑफ कर दीजिए और स्विच ऑफ करने के बाद से फिर ऑन कीजिए अपने मोबाइल को। ठीक है गाइस, तो आपका इससे जो है इंटरनेट सेटिंग जो है फास्ट होगा और इंटरनेट आपका तेज़ चलेगा। तो ये सब कुछ छोटे मोटे जो है टिप्स थे जिससे कि हम एमराल्ड रैंक को जल्द से जल्द जो है हीट कर सकें। और बिल्कुल भी आप लोगों को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, निश्चिंत रहना है। और एमराल्ड रैंक सिस्टम जहाँ तक उम्मीद है कि जो है बीस तारीख के बाद ही लाएगा और हो सकता है कि एमराल्ड रैंक से पहले ऑटो पुल दे दे। नाइन्टी परसेंट जो है चांस है कि पहले ऑटो पुल दे देगा, क्योंकि सिस्टम जो है हमेशा हम लोग की भलाई के लिए ही कार्य करता है और कहीं ना कहीं सिस्टम को पता है कि यदि ऑटो पुल पहले मिल जाता है तो काफ़ी सपोर्ट होगा। बहुत सारे लीडर जो है एमराल्ड रैंक हिट कर लेंगे, जो दस परसेंट लोग नहीं भी करने वाले थे वो लोग भी एमराल्ड रैंक हिट करेंगे। तो कहीं ना कहीं सिस्टम इस चीज़ को जानता है और हमेशा से हम लोगों के भलाई के लिए काम करता है। तो हो सकता है सिस्टम पहले ऑटो पुल दे और मैक्सिमम उम्मीद है कि बीस तारीख के बाद ही एमराल्ड रैंक लॉन्च होगा, क्योंकि उससे पहले आप लोगों को बहुत सारा सिस्टम में बदलाव देखने को मिलेगा, सिस्टम नोटिफिकेशन भी चेंज करेगा, एग्जैक्ट डेट देगा, उससे पहले टाइमर लगाएगा। तो आप लोग बिल्कुल भी निश्चिंत रहें एमराल्ड रैंक को लेके, आप लोग बिल्कुल भी पैनिक ना हो, बिल्कुल भी घबराए नहीं। और जो चीज़ें मैं आप लोग को टेक्निकल चीज़ें, छोटी-छोटी चीज़ें बताया है, उस चीज़ को फॉलो करना है। और उम्मीद है कि आप लोग सबसे पहले एमराल्ड रैंक को हिट करें। तो मैं गॉड से यही प्रे करता हूँ कि आप लोगों का जो है एमराल्ड रैंक सबसे पहले हिट हो। तो wish you all the best, go review soon. और एमराल्ड रैंक को सबसे पहले हिट करें आप, यही मेरी गॉड से विशेज है। सो थैंक यू गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।